दुनिया भर में बिजली सस्ती हो रही है लेकिन पाकिस्तान में बिजली महेंगी कैसे हो गई 2021-24 के दर्मियान हमारी पर यूनिट टैरिफ 25 रुपए से बढ़ कर 54 रुपए पर चली गई वेलकम चू पाकिसान अंकाउंटिंग मेरे नाब जुनेद इग्वाल है और थैंक यू फर वाचिंग आर एनजी सीरीज इंडिया के मुकाबले में पाकिस्तान की बिजली धाई गुना और बंगलादेश के मुकाबले में साड़े तीन गुना महेंगी है जिस अरसे में इंडिया की बिजली 12 सेंट से कम होकर 8 और बंगलादेश की बिजली 9 सेंट से कम होकर 6 पर आई उसी अरसे में हमारी बिजली 12 सेंट पर किलोवाट आर से बढ़कर 21 सेंट पर पहुँच गए दुनिया भर में बिजली सस्ती हो रही है लेकिन पाकिस्तान में बिजली महंगी कैसे हो गई? इसको समझने के लिए बिजली के cost के जो major factors हैं उनको break down करना ज़रूरी है बिजली की cost में 5 major components होते हैं पहला generation, बिजली बनाने की cost second transmission बिजली घर से distribution companies तक बिजली पहुचाने की cost तीसे distribution के electric, lahore electric से आपके घर तक या कार खानों तक बिजली पहुचाने की cost चौथी हुकूमत के लागू करता taxes और पांचवा additional charges अगर हम इसको break down करें तो आपके बिल में 48% cost generation की है 3% transmission की, 8% distribution की, 15% taxes की और इन सब के उपर 26% additional charges लग कराते हैं इनको one by one break करते हैं सबसे पहले generation की cost उपर क्यों चली गई? इसके चार major reasons हैं सबसे पहला है reliance on imported fuel 2021 में हमारी 47% generation imported fuel से हुई थी ये गिरकर 2024 में 22% पर आगी लेकिन हम overall देखें तो 2018 onwards global fuel prices काफी उपर चली गई थी सिर्फ 2021 और 22 के दरम्यान oil की कीमत में 85% का अजाफा हुआ था coal की कीमत में 200% का और natural gas की कीमत में 300% का अजाफा हुआ था अब कीमते कुछ stabilize हो गई हैं लेकिन पूरी तरह recovery अभी मी नहीं हुई अगर natural gas की कीमत में 10% का अजाफा होता है तो बिजली 2% से महंगी हो जाती है 2021-24 के दरम्यान हमारी per unit tariff 25 रुपे से बढ़कर 54 रुपे पर चली गई इसमें सिर्फ fuel की prices की वज़ा से जो increase है वो 2 रुपे 10 पैसे का है जब भी global fuel prices बढ़ेंगी हमारी बिजली का बिल ऊपर चले जाएगा Secondly, हर जगा की तरह हमारे भी power contracts डॉलर में किये जाते है 2018 में डॉलर 109 रुपे का था जो आज 280 रुपे का हो गया जब रुपिया 10% से गिरता है तो हमारी बिजली 6% से महंगी हो जाती है यानि 2021-24 के दरम्यान जो unit price में 25 से 54 रुपे तक का jump हुआ है इसमें से 14 रुपे सिर्फ रुपे की कमजोर होने की वज़ा से add हुए है तीसरा factors interest rate का है जब power plants लगाए जाते हैं तो उनकी 80 फीसद financing loan से होती है और ये loan mainly international market से लिए जाते है तो मार्च 2002 में FED का rate जो बताता है कि US का dollar का bottom rate क्या है तो मार्च 2022 में FED का rate half a percent पे था जो जुलाई 2023 में 5.5% पे चला गया इससे हमारी cost of servicing debt आसमान पे चल गई तो जब भी FED का rate एक फीसद से बढ़ता है हमारी energy की cost तीन फीसद से बढ़ जाती है तो 25 से 54 रुपए के अजाफे में तकरीबन साड़े चार रुपए का अजाफ़ा सिर्फ interest rates बढ़ने की बढ़ने की बढ़ने की चौथी वज़ा जो है वो है access capacity पाकिस्तान की total generation capacity 46,000 मेगावाट है चाहे हम इसे इस्तिमाल करें या ना करें हमें हर साल 2.1 trillion रुपीज की capacity payment देनी ही पड़ती है तो गिव यू कॉंटेक्स हमारा पूरा जो education budget है वो 1.1 trillion है तो 2.1 trillion आप समझ लें इसका double हो गया तो अब हमारी peak summer demand है वो 34,000 मेगावाट की है और winter demand 17,000 मेगावाट की है तो on average पूरे साल हमारे पास कमसकम 23,000 मेगावाट की capacity होती है जिसको हम इस्तेमाल नहीं कर लोते है अब इस access capacity पे हमें 550 अरब रुपे की payment देनी पड़ती है जो और per unit basis तक्रीमान साड़े 5 रुपे बनती है and to sum up generation cost, imported fuel, गरता हुआ रुपया और बढ़ते हुए interest rates और access capacity की विज़ा से हमारी generation cost उपर से ली गई अब आते हैं transmission की तरफ जिसमें 3 major factors है पहले तो transmission infrastructure पुराना है जिसकी विज़ा से तकरीबं 0,5% transmission loss होता है जिसकी विज़ा से आपके bill में तकरीबं 30 पैसे add होते है Secondly, transmission का infrastructure incomplete है हमारी south में विजली बनाने की जो per unit cost है वो 16 रुपय की है और north में 35 रुपय की और हमारी consumption north में 77 फीसद है और south में 23 फीसद लेकिन हम south की विजली पूरी तरह north पुचा ही नहीं पा रहे है मिसाल के तौर पे हमारे जो most efficient plants है थर कोल का 2400 मेगावाट का plant है या पिर घारो और जंपीर में जो हमारा wind corridor है जिसमें हमारे तक्रीबन साड़े 1800 मेगावाट लगे में हम इसकी capacity payment तो पूरी करें लेकिन transmission complete ना होनी की वज़ा से हम इसकी मुश्किल से 75 फीसद बिजली national grid में पहुचा पा रहे है अगर south से north पूरी बिजली पहुचे तो हमारे बिल में सीधा सीधा 2 रुपै पर unit की कमी हो सकती है तीसरा factor यह है कि तक्रीबन 20 से 30 फीसद पाकिस्तानियों के पास आज भी बिजली पहुच ही नहीं रही क्योंकि transmission infrastructure ही महाँ पर नहीं लगावा अगर तमाम लोग network में हो तो capacity payments भी divide होकर per unit basis पर कम हो जाएगी अब आते हैं distribution की दरफ पाकिस्तान के total distribution losses 509 रब रुपै के हैं इसकी वज़ा पुरानी तारों की वज़ा से energy loss बिजली की चोरी और बिलों की अदम अदाय की है और पाकिस्तान wide basis हमारा distribution loss 16.3% है percentage wise देखें तो सबसे कम loss इसलामबाद electric में होता है at 8% और percentage wise सबसे जादा loss पिशावर electric में होता है 37% पे समझने की बात यह है कि पूरे मुल्क में जितनी मिज़ली चोरी होती है या बिल अदा नहीं होते और उसका जो total मिलाकी नुक्सान होता है 509 अरब रुपए का यह सब के बिल्स में divide होता है तो अगर आप अपना बिल अदा करते हैं और बिजली चोरी नहीं करते तो यह समझें कि आपके बिल में 5 रुपए distribution की losses की विज़ा से add हो रहे है 2021 में total distribution losses 109 बिलियन रुपए के थे तो जो 2024 में बढ़कर 509 बिलियन रुपए के हो गया यानी 4 रुपए per unit का अधाफा अब आते हैं टैक्सेस पर जहां बिजली के बिल के जरिये हुकूमत 7 अलग किसम के टैक्सेस कलेक करी है पिसे साल हुकूमत ने 860 बिलियन बिल्स के तुरू कलेक किया हुकूमत अपने total collection का तक्रीवन 10% यहां से कलेक करती है अब इसके breakup में 17% के करीब sales tax लग जाता है फिर 10-12% का income tax भी लगता है जो pending on consumption 500 रुपए से 20,000 रुपए तक भी लग सकता है इसके इलावा 5 और मजीद taxes एड होते है अब सवाल यह बनता है कि बिजली के बिल में income tax क्यों लग क्या आ रहा है आपको हमारी tax वाली second episode याद होगी जिसमें हमने discuss किया था कि सिर्फ 1.4% of population अपने taxes को फाइल करी है और total tax to GDP 9.3% है और FBR लोगों को tax net में लाने में नाकाम हो गई है इसलिए बजाए directly उनसे income tax collect करें जो पे नहीं करते मिसाल के तोर पे पिछले साल पूरे retail sector ने सिर्फ 15 अरब रुपे के करीब tax दिया और पूरे agriculture sector ने 4 billion के करीब tax दिया तो हकूमत ये tax का बोज अमीर और गरीब सब पर bills के जरीए divide करके लगा देती है ये taxes बिल में तकरीबन 8 रुपे पर unit add करते है और 2021 से 24 के दर्मियान बिजली के bills से direct collection में 515 रुपे का इजाफा हुआ है यानि के तकरीबन 5 रुपे पर unit का इजाफी tax आपके bill के जरीए collect की अधार है अब आते हैं इजाफी charges पर जो आपके bill का 26% हिस्सा है पहले तो 8% सरचाज लगा जाता है जब bill अदा नहीं होते है या bill की चोरी होती है तो हुकूमत को फिर भी power plants को पैसे देने पड़ते हैं लेकिन हुकूमत के पास तो देने के लिए पैसे हैं ही नहीं तो वो ये पैसे power companies से और energy sector के बाकी कमपनियों से उधार कर लेती है इसको circular debt कहते हैं अब ये उधार या इस circular debt जो है बढ़ते बढ़ते 2.6 trillion रुपीज का हो गया और इसका जो सालाना सूच जाता है वो ही तकरीमां 1.500 billion का हो गया और इसकी विदा से 1.5 रुपे पर unit आपके bill में इजाफी surcharge लग कर आता है और इसके अलावा और भी मजीद surcharges हैं तो आप खुद अंदाजा लगा सकते हैं कि मेंगी बिजली मुकमल तोर पर planning और administration का failure है और इसकी विदा से पूरे मुलक में पिछले साल बिजली की demand में 9% की कमी आ गया है इंडस्ट्री अपने खुद के लगाए हुए प्लांट से बिजली बना रही है और घरीलू सारे जो afford कर सकते हैं वो solar की तरफ move करें और जूँजू ये अच्छे customers जो pay भी करते हैं और ज्यादा consume भी करते हैं grid से move करते जा रहे हैं और grid में चोरी करने वालों की customers की शराब बढ़ती जा रही है तो ज्यादा से ज्यादा capacity charges, taxes और T&D losses per bill basis पर divide होकर आते जा रहे हैं एक तरफ बिजली महिंगी होती जा रही है और consumption और economic growth गिरती जा रही है कोई भी मुल्क सस्ती बिजली के बगहर तरक्की नहीं कर सकता आने वाली वीडियो में हम generation, transmission और distribution के challenges को detail में breakdown करेंगे ठैंक यू और खुदा हाफिज और जाते हुए एक सवाल आपकी नजर में हुकूमत ऐसे कौन से steps ले सकती है जिसकी विजली के बिलो में कमी आ सके अपना जवाब comments में जरूर दूईजिए और हमारे चैनल को जरूर सबस्काइब करें